Dear students, good morning to all. आज का टॉपिक है लेटर राइटिंग, और लेटर राइटिंग में आज तीसरा टॉपिक है वो है Job Application. Job Application तो Job Application मैं इसमें आज को सीधा इतना ही बताने जा रहा हूं कि लेटर राइटिंग Job Application के मुख्य भाग की शुरुआत कैसे करनी है। कल भी बताया था, ये तीसरा टॉपिक है कि अलग-अलग प्रकार के लेटर है तो हमें उसके मुख्य भाग की शुरुआत कैसे करनी है ये हमें आना चाहिए। बाकी आपको बताया कि लेटर के मुख्य भाग की शुरुआत हो गई है तो मुख्य भाग किसके बारे में, वहाँ आपको सिर्फ दो तीन पंक्तियां ही याद करनी है। तो देखो Job Application मुख्य भाग की शुरुआत। अब देखो Job Application है ना, ये जॉब के लिए कोई व्यक्ति लिखता है, किसको लिखेगा, या वो प्रिंसिपल, अगर स्कूल में कोई टीचर चाहिए, लेक्चर चाहिए तो वो प्रिंसिपल को लिखेगा, कोई कंपनी में चाहिए तो डायरेक्टर डायरेक्टर को लिखेगा, या उसका पद नाम आ जाएगा, या फिर मैनेजर को लिखाएगा। ठीक है, इनमें से किसी को वह लिखेगा Job Application. और सबसे पहले अपना आ जाएगा एड्रेस। ठीक है, पर्सनल में दिया हुआ है तो ठीक, नहीं तो अपने मन से लिख दिया हमने, सुभाष नगर जोधपुर 24 मार्च 2022। और अब हमें किसको लिखना है, write a Job Application to, वहां टू पे आ जाएगा, किसको लिखना है, जैसे आ गया द प्रिंसिपल, क्या आ गया, the principal government senior secondary school Jodhpur, या फिर the director Infosys company Bangalore, जिसको भी लिखना है उसका पद नाम आ जाएगा और फिर हो जाएगा सब्जेक्ट। ये चीज आपको लिखनी आनी चाहिए। जो एप्लीकेशन, इसका जो सब्जेक्ट होगा Job Application के लिए, ये यहां तक फिक्स है। पद नाम, अब पद क्या है, अगर स्कूल में या स्कूल में लेक्चर चाहिए, कंपनी में क्लर्क चाहिए, असिस्टेंट चाहिए, तो सबसे पहले अपन को लिखना है an application for the post of, ये फिक्स है। An application for the post of lecturer, an application for the post of clerk, an application for the post of teacher, जो भी पद चाहिए उसके अनुसार यहां पर आ जाएगा। तो इतनी पंक्ति ये फिक्स है Job Application के लिए, इतनी बता रहे हैं हमने, an application for the post of, ये फिक्स है। इसके बाद आ जाएगा क्लर्क, टीचर, मैनेजर, जो स्कूल में या संस्था में चाहिए उसका नाम आ जाएगा, पद नाम। अब इसके सर लिख दिया, उसके बाद मुख्य भाग की शुरुआत। Job Application के मुख्य भाग की शुरुआत एकदम फिक्स है। दिस इज, ये है विद रेफरेंस यानी संदर्भ में टू योर एडवर्टाइजमेंट, यहाँ पर टू लिखा है।
This is यानी यह है विद रेफरेंस का अर्थ है संदर्भ। ये इस संदर्भ के साथ है कि किस संदर्भ में टू your advertisement. हम इस यहाँ मैनेजर को कह रहे हैं या प्रिंसिपल को कह रहे हैं, प्रिंसिपल को ये लिख रहे हैं कि आपकी स्कूल में लेक्चर चाहिए, ठीक है। तब हम लिख रहे हैं कि ये आपके विज्ञापन के संदर्भ में टू your advertisement, advertisement यानी आपका विज्ञापन इन राजस्थान पत्रिका, राजस्थान पत्रिका में प्रकाशित हुआ है या हिंदू में, टाइम्स ऑफ इंडिया में, जिसमें भी प्रकाशित हुआ है। अगर प्रश्न के अंदर राजस्थान पत्रिका दिया हुआ है तो पत्रिका लिख दो, हिंदू दिया तो हिंदू लिख दो। अगर वो किसी भी अखबार का नाम नहीं लिखा है तो आप अपने मन से लिख दो। तो ये लाइन फिक्स है ना पहली, this is with reference to your advertisement in Times of India for the post of. किस पद के लिए विज्ञापन प्रकाशित हुआ? फॉर the post of. अगर प्रश्न के अंदर लेक्चर है तो हम यहाँ पर लेक्चरर लिख देंगे। अगर प्रश्न में बताया गया क्लर्क तो हम for the post of clerk लिख देंगे। अब यहाँ ये बताया गया है कि अगर लेक्चर है तो उसके लिए एम ए इन सब्जेक्ट आ जाएगा। एम ए इन हिंदी चाहिए तो हम लिख देंगे एम ए इन हिंदी या एम ए इन इंग्लिश और विद बी एड और बी एड। ये हो जाएगा लेक्चर के लिए पद यानी उसकी योग्यता। अगर क्लर्क है तो हम लिख देंगे एम कॉम या M C A, bachelor of commerce या कंप्यूटर कोर्स एम सी ए। ये अगर हम क्लर्क का पूछा है तो क्लर्क का लिख देंगे, और जो ऑफिस संबंधी कार्य का पद नाम है तो हम ये लिखेंगे। यहाँ पर मैंने लिखा है कि अखबार का नाम दिया हुआ है तो ठीक है, नहीं तो आपने the Hindu, the Times of India, Rajasthan Patrika, the Economics, इनमें से कोई भी अखबार का नाम यहाँ पर लिख देंगे। ध्यान यह देना है, कई बार जो जॉब एप्लीकेशन का प्रश्न है वो काफी बड़ा दिया जाता है और उसका एक विज्ञापन भी दे दिया जाता है, ठीक है। इस तरह से विज्ञापन बक्सा दिया हुआ होता है, बक्से में यहाँ लिख दिया जाता है कि इन्फोसिस कंपनी, इन्फोसिस कंपनी बेंगलोर, और यहाँ पर लिख देते हैं रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियर। कई बार सॉफ्टवेयर इंजीनियर का भी आ सकता है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर किसके लिए आता है? सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए। तो इसमें वो लिख देता है required software engineer, software engineer. इस तरह से वो बक्से के अंदर वो प्रश्न देता है, ऊपर प्रश्न लिखा हुआ है, यहाँ इसके अंदर वो कंपनी का नाम लिख देता है, यहाँ स्कूल का नाम लिख देता है, यहाँ लिख देता है रिक्वायर्ड लेक्चर या सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ये पद नाम होनी चाहिए, ये योग्यता होनी चाहिए। अगर इस टाइप का दिया हुआ है ना प्रश्न, उससे कंफ्यूज नहीं होना है। इससे आपका काम और सरल हो रहा है। क्या सरल हो रहा है कि इसमें किस, अ, किस कंपनी को चाहिए, जैसे इन्फोसिस को चाहिए तो इन्फोसिस, ठीक है, रिक्वायर्ड चाहिए सॉफ्टवेयर इंजीनियर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, तो उसमें योग्यता वो लिखी हुई होती है, कितने पद चाहिए, तो उसे अपन को यूज करना है, ठीक है। इसका मतलब वो कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं है, ये विज्ञापन पढ़ के हमें इस प्रश्न का उत्तर देना होता है। तो ये लाइन फिक्स हो गई, जॉब एप्लीकेशन में ये भी लाइन फिक्स हो गई, ये भी लाइन फिक्स हो गई, यहाँ अखबार का नाम आ जाएगा, for the post of lecture आ जाएगा। उसके बाद में हमें इसके बारे में लिखना है। नेक्स्ट है, और ये आपको बता दिया सॉफ्टवेयर इंजीनियर का पद हो सकता है, क्लर्क का हो सकता है और लेक्चरर का हो सकता है। फॉर द पोस्ट ऑफ पद किसका है, लेक्चर का, क्लर्क का या सॉफ्टवेयर इंजीनियर का पद नाम हो सकता है। माना कि हमने ये हो दिया, ये लिखा है कि the for the post of lecture, for the post of lecture और इन इंग्लिश, इंग्लिश विषय का लेक्चर चाहिए। तब हम लिखेंगे, आप अपने हिसाब से लिखोगे ना, I have completed M A in English and B Ed, मैं एम ए इंग्लिश में और बी एड कर चुका हूँ। I have five years teaching experience, मुझे पाँच वर्ष का शिक्षण का अनुभव है, तो लिख दोगे I have five years teaching experience. अगर आप किसी कंपनी में हैं, अगर सॉफ्टवेयर इंजीनियर का पद होता, अभी हम यहाँ क्या लिख रहे हैं, किस पद के लिए, लेक्चरर, ठीक है। अगर यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो हम लिखेंगे I have completed my B Tech या एम टेक। सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए पद योग्यता क्या होती है, बी टेक या एम टेक, एम टेक और बी टेक, ठीक है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर है ना, तो आप लिखोगे I have completed my B Tech, ठीक है, B Tech in computer application, computer application B Tech कर चुका हूं। फिर लिखोगे I have I have five years working experience, teaching experience की जगह क्या आ जाएगा, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो हो जाएगा वर्किंग, वर्किंग एक्सपीरियंस। अगर आप टीचर है तो लिख दोगे in a reputed, in a reputed school. अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो उसका हो जाएगा इन ए रेप्यूटेड कंपनी, क्या हो जाएगा, रेप्यूटेड स्कूल की जगह आ जाएगा कंपनी, यानी मैं कंपनी में काम कर चुका हूं, रेप्यूटेड कंपनी में। I have five years teaching या working experience in a reputed company या स्कूल, स्कूल या कंपनी में काम कर चुका हूं, मुझसे उसमें अनुभव है।
नेक्स्ट आप लिखोगे I assure you of my best service ये फिक्स लाइन है। जॉब एप्लीकेशन की ये सभी लाइनें फिक्स है। I assure मैं आश्वासन करता हूँ यू इन तुम्हें। I assure you मैं आपको आश्वासन देता हूँ ऑफ़ my best services अपनी सबसे बेस्ट सेवाओं का आश्वासन देता हूँ। I assure you assure यानी आश्वासन देना ऑफ़ my best service यानी अपनी अच्छी सेवा का कब? If I am given a chance if I am if I am given a chance chance यानी अवसर। यदि मुझे अवसर दिया जाता है तो मैं अच्छे काम का आश्वासन देता हूँ। तो ये फिक्स याद रखना I assure you of my best services if I am given a chance यदि मुझे एक अवसर दिया जाता है तो। I am enclosing मैं संलग्न कर रहा हूँ। I am sending my resume मैं अपना रिज्यूमे भेज रहा हूँ। I am sending my resume I am enclosing मैं संलग्न कर रहा हूँ माई डॉक्यूमेंट्स here with और आप लिखोगे, यहाँ मैं अपने डॉक्यूमेंट्स भेज रहा हूँ। I am enclosing enclosing का अर्थ होता है संलग्न करना। इसका अर्थ होता है संलग्न करना। I am enclosing my documents herewith या मैं अपने डॉक्यूमेंट संलग्न कर रहा हूँ। थैंकिंग you yours faithfully ठीक है? और लास्ट में एनक्लोज्ड सीवी या रिज्यूमे एनक्लोज्ड में लिखोगे सीवी या रिज्यूमे अब उसमें आ जाएगा सीवी का अर्थ है करिकुलम वीटे सीवी का अर्थ होता है करिकुलम करिकुलम वीटे और रिज्यूमे इनका अर्थ होता है अपना विवरण। Thank yours thanking you yours faithfully enclosed में लिख दिया सीवी और रिज्यूमे फिर इसके नीचे आप लिखोगे सीवी सीवी या रिज्यूमे सीवी या रिज्यूमे योर्स फेथफुली के नीचे अपना जो नेम आ गया, जो भी आपका नाम दिया है पर्सन के अंदर वो लिख दिया। थैंकिंग you yours faithfully अपना नाम और एनक्लोज्ड एनक्लोज्ड इसमें जॉब एप्लीकेशन में नया जुड़ रहा है। बाकी हमने एडिटर को पत्र लिखा और कलेक्टर को पत्र लिखा, उस लेटर के अंदर एनक्लोज्ड नहीं था। लेकिन जॉब एप्लीकेशन के अंदर एनक्लोज्ड में सीवी या रिज्यूमे आ जाएगा। सीवी रिज्यूमे होने के बाद में इसी पर्सन के नीचे कंटिन्यूस अपना आंसर जारी रहेगा। या आप लिखोगे सीवी या रिज्यूमे और सीवी और रिज्यूमे यहाँ आपको तैयार करना है। सीवी रिज्यूमे का मतलब होता है अपना व्यक्तिगत विवरण। तो सबसे पहले अपना नाम लिखोगे, फादर्स नेम हो जाएगा, डेट ऑफ़ बर्थ हो जाएगा, और इसी के नीचे जो मैंने यहाँ लिखा ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ई क्यू का अर्थ होता है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के नीचे एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस के नीचे आ जाएगा एड्रेस, और इसके नीचे आ जाएगा हॉबीज। माना कि इसमें नाम लिख दिया आपने रमेश, फादर्स नेम लिख दिया ये मोहनलाल लिख दिया, डेट ऑफ बर्थ लिख दिया सात आठ उन्नीस सौ निन्यानवे, और या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपका अगर लेक्चर है तो आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए, तो लिख दोगे एम ए इन इंग्लिश और with B Ed, with B Ed. अगर यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो आप लिखोगे B tech, B tech and M tech. Clerk है तो एम कॉम लिख दोगे और एम सी ए लिख दोगे। एक्सपीरियंस, अगर आप यहाँ पर पद अपना क्या है, किस पद के लिए जॉब एप्लीकेशन है, लेक्चर के लिए, तो आप लिख दोगे फाइव इयर्स टीचिंग एक्सपीरियंस। यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंजीनियर और क्लर्क का है तो लिख दोगे फाइव इयर्स वर्किंग एक्सपीरियंस। उसके नीचे आ जाएगा आपका एड्रेस। आपका एड्रेस जैसे आपने क्या दिया इसमें, आपने सुभाष नगर दे दिया, सुभाष नगर जोधपुर लिखा है तो हो जाएगा जोधपुर। उसके बाद में आपकी हॉबीज क्या है, आपकी किताबें पढ़ने की रुचि है या फिर कंप्यूटर पे काम करने की, तो आपने लिख दिया रीडिंग बुक्स, किताबें पढ़ने की रुचि है, ठीक है। और आपने लिख दिया प्लेइंग टेनिस, और टेनिस खेलने की रुचि है तो आपने लिख दिया टेन, प्लेइंग टेनिस, और पढ़ने, अ, पढ़ने की है तो reading books, reading books, playing tennis, ये आपकी हॉबीज हो गया। अब हॉबीज के नीचे यहाँ पर इसके नीचे आ जाएगा कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल लिख दिया, कॉन्टैक्ट नंबर ईमेल। तो इस तरह से ये एक इसके नीचे आता जाएगा और ये हो जाएगा आपका रिज्यूमे, ठीक है। इस तरह से ये दो पृष्ठों के अंदर बन जाएगा। जॉब एप्लीकेशन का आंसर दो पृष्ठों में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपने जॉब एप्लीकेशन देखा, सबसे पहले लिखना एड्रेस, आपका खुद का एड्रेस दिया हुआ है, प्रताप नगर बीकानेर दिया है तो आप लिखोगे प्रताप नगर बीकानेर। अगर माना कि बीकानेर एक दिया है तो प्रताप नगर कोई भी नगर अपने मन से लिखना पड़ेगा। यहां पर आपने लिख दिया प्रताप नगर बीकानेर। देखो यहाँ पर ये पी शुरू हो गया तो अब पहला अक्षर सभी पी के ठीक नीचे नीचे आएंगे। और यहाँ पर तारीख लगा दी 24 मार्च 2022, ठीक है। इसके नीचे अगर आप ये क्लर्क लेक्चर पद के लिए उसके अंदर स्कूल का नाम कोई दिया है, अगर स्कूल का नाम दिया है ना कि write a job application to the माना कि इस प्रकार से लिखा है government senior secondary school require a lecturer in English. अब यहाँ पर स्कूल में लेक्चर पद के लिए आवेदन करना है तो आप संबोधन कौन स्कूल में मुखिया कौन होता है? प्रिंसिपल। प्रिंसिपल वर्ड वहाँ पर है नहीं, वो लेक्चर चाहिए स्कूल को, तो स्कूल में कौन होता है? प्रिंसिपल। तो यहाँ पर हम लिख देंगे द प्रिंसिपल. इसी तरह से अगर कोई कंपनी का नाम दिया है तो कंपनी में कौन होता है? डायरेक्टर या मैनेजर। इन्फोसिस कंपनी दिया है और इनको इन्फोसिस कंपनी का मुखिया कौन है वो नहीं दिया है, कौन किस पद वाला ये डिमांड कर रहा है, तो हम इसमें डायरेक्टर या मैनेजर लिख देंगे इन्फोसिस कंपनी। प्रिंसिपल है तो ये किस स्कूल का है तो हम उसका नाम लिख देंगे गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल, ठीक है, और यहाँ लिख दिया बीकानेर। फिर हो गया an application for the post of clerk, this is with reference to your advertisement in, अब यहाँ पर हमने लिख दिया द हिंदू, द हिंदू में यह प्रकाशित हुआ। For the post of lecturer या software engineer in lecture in English, I have completed my M A in English और with and B Ed, B Ed और एम ए मैं कंप्लीट कर चुका हूँ और I have five years teaching experience in a reputed school, एक प्रतिष्ठित स्कूल में मैं काम कर चुका हूँ, या फिर ए रेप्यूटेड कंपनी आ जाएगा। अगर यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो यहाँ स्कूल की जगह क्या आ जाएगा? कंपनी। और I assure you of my best services if I am given a chance, यदि मैं आपको आश्वासन करता हूँ, यदि मुझे अवसर दिया जाता है तो। I am and sending my documents या रिज्यूमे, मैं यहाँ अपना विवरण भेज रहा हूँ। I am enclosing, मैं संलग्न कर रहा हूँ माई डॉक्यूमेंट्स हेयर विद, यहाँ पर मैं अपने डॉक्यूमेंट भी संलग्न कर रहा हूँ इसके साथ में। Thanking you yours faithfully, name और एनक्लोज्ड में सीवी रिज्यूमे आ जाएगा। फिर यहाँ आपको रिज्यूमे तैयार करना है। तो इस प्रकार से ये था जॉब एप्लीकेशन, जो आ, किसको लिखा जाएगा जॉब एप्लीकेशन, या तो प्रिंसिपल प्रिंसिपल को लिखा जाएगा या डायरेक्टर को लिखा जाएगा या किसी मैनेजर को लिखा जाएगा। और कौन सा पद होगा, या तो स्कूल है तो स्कूल में टीचर चाहिए, लेक्चर चाहिए, क्लर्क चाहिए। अगर किसी कंपनी में चाहिए तो कंपनी के लिए सॉफ्टवेयर इंजीनियर या क्लर्क हो सकता है। अगर कोई बैंक को चाहिए तो बैंक में क्या होता है, क्लर्क चाहिए, मैनेजर चाहिए, ठीक है, या फिर उसमें भी कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए। तो इस प्रकार से ये यहाँ पर आ जाएगा an application for the post of lecturer, clerk, software engineer, computer operator और असिस्टेंट वगैरह जो है ये आ जाएगा।